ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। कथा और पूजन के अंत में हर हर महादेव क्यों कहा जाता है? आपने अक्सर देखा होगा कि पूजा आरती या कथा समाप्त होने के बाद हाथ ऊपर करके हर हर महादेव कहा जाता है। तो हिंदू धर्म में अनेक देवी देवता हैं और भक्त अपनी आस्था के अनुसार किसी भी देव की पूजा कर सकते हैं। तो ऐसा क्यों है कि पूजा आरती और कथा के बाद हर हर महादेव बोला जाता है? अगर आपके मन में सवाल है तो उसका जवाब भी हम लोग के पास है। अगर सरल शब्दों में कहें तो हम लोगों के अंदर भगवान यानी महादेव वास करते हैं। तो हर हर महादेव का अर्थ ये बताया गया कि हर किसी में महादेव, क्योंकि संस्कृत में हर का मतलब होता है दुख और कष्टों को हरना, और महादेव का मतलब है जो सभी देवों में सबसे श्रेष्ठ है। तो हर हर महादेव का अर्थ हुआ कि हे महादेव, जो सभी देवों में श्रेष्ठ हैं, आप मेरे अंदर के सारे दुख, कष्ट और विकारों को दूर करो, क्योंकि महादेव हर किसी के दोष हर लेते हैं और सभी को दोष रहित पवित्र कर देते हैं। महादेव की पूजा मात्र करने से हमारे सभी दोष नष्ट हो जाते हैं, इसलिए महादेव के भक्तों द्वारा हर हर महादेव का जाप किया जाता है, क्योंकि हर शिव भक्त हर हर महादेव का जयकारा बोलता है। इस जयकारे से मन, बुद्धि, विचार, कर्म, वाणी के सारे दोष नष्ट हो जाते हैं। अब ये जान लेते हैं कि हर हर महादेव बोलते समय हम दोनों हाथ ऊपर क्यों उठाते हैं। तो दोस्तों, जब हम हाथ उठाकर हर हर महादेव कहते हैं तो ये हम भगवान शिव को पुकारते हैं कि हे महादेव, हमारे कष्ट, पीड़ा और विकारों को हरो। और जब हम भगवान से मदद के लिए गुहार लगाते हैं तो दोनों हाथ उठाकर हम भगवान शिव से खुद को ईर्ष्या, द्वेष, बुरी आदत से बचाने के लिए कहते हैं। और आपने सुना भी होगा कि हाथ खड़े कर देना, इसका मतलब होता है समर्पण कर देना। तो हम भगवान शिव को समर्पित होकर दोनों हाथ उठाकर कहते हैं हर हर महादेव। तो दोस्तों, हम आशा करते हैं कि आपको हमारी बताई गई वीडियो अच्छी लगी होगी और समझ में भी आई होगी, और आप इस वीडियो को शेयर करना भी नहीं भूलेंगे और कमेंट में हर हर महादेव भी लिखना नहीं भूलेंगे। तो दोस्तों, हर हर महादेव।